Intraday Tech Mumbai और स्टॉक मार्केट में कुबेर की खजाना चैनल और INDIAN_STOCK_MARKET के गुरु चैनल, तीनों चैनल पर आप सभी दोस्तों को बहुत बहुत स्वागत है। Must welcome to all of Intraday Tech Mumbai और स्टॉक मार्केट में कुबेर खजाना in and INDIAN_STOCK_MARKET का गुरु। दोस्त, भारतीय शेयर बाजार हो या ग्लोबल स्टॉक मार्केट हो, दुनिया के किसी भी स्टॉक मार्केट में अगर आप एक छोटे इन्वेस्टर हैं, रिटेलर हैं, शेयरधारक हैं, जो इक्विटी में इन्वेस्टमेंट करते हैं, डिलीवरी में लेते हैं, कैश में रखते हैं या इन्वेस्टमेंट करने की आप सोच रखते हैं, तो आज इस वीडियो में मैं जो बताने वाला हूँ, आप सोच लीजिए, सुन लीजिए अच्छी तरह, अच्छी तरह कान खोलकर सभी शेयरधारक जो इन्वेस्टर हैं, सुन लीजिए मेरी बात। आज भारतीय शेयर बाजार में mba_vk_singh इसलिए कदम रखे हैं सोशल मीडिया पे, जो ये हमारी नहीं हो सकता है, ये ईश्वर की कृपा हो। दोस्तों, आज मैं जो बात बताने वाला हूँ, आज आप इसलिए मैं बोला कान खोलकर सुन लीजिए कि भले ही इसे इस वीडियो में आपको स्टॉक नहीं मिलने वाला है कि कौन सा ख़रीदना है, क्या बेचना है, लेकिन जो चीज़ मिलने वाला है वो आपको ज़रूर मैं बता देना चाहता हूँ। mba_vk_singh का एक ही पंथ है दोस्तों, एक ही रास्ता है, एक ही सड़क, एक ही मार्ग है, जिस मार्ग पर हम चलने के लिए मजबूर हैं और ये मजबूर हमें बनाता है। गीता में श्री कृष्ण ने कहा है दोस्तों, गीता में श्री कृष्ण, भगवान श्री कृष्ण में कृष्ण ने कहा है, वो चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ और उसी पथ पे मैं चलता हूँ दोस्त। जो कहा है, जो रास्ता बतलाया है, हर वो जीव को, हर इंसान को करना चाहिए। क्या करना चाहिए? कहते हैं भगवान श्री कृष्ण की जिस क्षेत्र में है दोस्तों, जहाँ पे आप हैं और जिस काम से आप जुड़े हुए हैं, जिस काम को कर रहे हैं, जिस काम के लिए आपको ईश्वर ने चुना है, वहाँ अपनी अपनी प्राथमिकताएं, अपना अपना योगदान हर वो शख्स को देना चाहिए जो कार्य कर रहा है ईमानदारी के साथ।
मेरा रिक्वेस्ट है सभी स्टॉक मार्केट से जुड़े हुए, चाहे वो ब्रोकर हाउसेज हों, सब ब्रोकर हों, न्यूज़ चैनल वाले हों, यूट्यूबर हों, या हमारे श्रोता, सब्सक्राइबर, व्यूअर हों दोस्तों, छोटे इन्वेस्टर हों या बड़े इन्वेस्टर हों, mba_vk_singh का एक ही ध्येय है, हम जिस काम के लिए आए हैं, हम ईमानदारी के साथ स्टॉक मार्केट में लोगों को हर एक चीज़ बताएंगे जो हमें मालूम है, जानकारी है, लेकिन वो बताने का जो समय है, सिस्टम है, सिस्टमेटिक, उसी के अनुसार बताएंगे तो आपको भी समझेगा, समझ में आएगा। अगर हम एक चैप्टर पहले चैप्टर के बजाय सीधे दसवें पे पहुंच जाएंगे तो ना तो सीख पाएंगे और ना हम सिखा पाएंगे। हम जो बेस्ट से बेस्ट देना चाहते थे, दे रहे हैं और देते रहेंगे। हमारा एक ही मकसद आपको मैं बता दिया कि ईश्वर पहले भेजता है किसी को, भेजता है कि जा, ये मेरा कार्य है, और सबको काम बांट के रखा है दोस्तों। डॉक्टर अगर बनाया है तो डॉक्टर अपने वो नहीं बना है, वो डॉक्टर इसलिए बना क्योंकि वो ईश्वर की कृपा थी, इस पर ईश्वर का हाथ था। ये गीता में से भगवान श्री कृष्ण ने कहा है, हम आएंगे, जरूर आएंगे। इंजीनियर बनाया, वैज्ञानिक साइंटिस्ट बनाया, किसी को नेता बनाया, किसी को अभिनेता बनाया, किसी को लेखक बनाया, किसी को नायक बनाया, किसी को एक्टर बनाया, किसी को किसान बनाया, किसी को स्टॉक मार्केट में, स्टॉक मार्केट की जो बारीकी है, उसकी एक एक जो टेक्निक है वो देंगे नहीं तो फिर वो माँ लक्ष्मी भगवान कुबेर का खजाना कैसे भरेगा? अगर वो नहीं भरेगा, सिर्फ ईश्वर देखता है कि ये जो काम कर रहा है सिर्फ अपने लिए ये कर रहा है कि ये जो काम हमने देकर भेजा है वो कर रहा है कि नहीं कर रहा है। ये जो मैं बात बोल रहा हूँ दोस्तों, किसी के सर के ऊपर से गुजर जाएगा, लेकिन जिसके दिमाग में, जिसके भेजा में, जिसके मस्तिष्क में, जिसके माइंड में अच्छी तरह चला जाएगा, अगर एक परसेंट भी चला गया तो समझ लीजिए कि उसका जीवन सफल हो जाएगा।
हर डॉक्टर को अपनी बेस्ट देना चाहिए, उसको ईमानदारी से अपना काम करना चाहिए। हर नेता को अपना जहाँ पे है वो, वो उसको ईमानदारी के साथ करना चाहिए। जहाँ पे वैज्ञानिक साइंटिस्ट है वहाँ पे अपना ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा और एकदम निस्वार्थ काम करना चाहिए दुनिया को देने के लिए। भगवान को क्यों मजबूर करते हैं हम और आप आने के लिए? सतयुग में भी आए, द्वापर में भी आए, त्रेता में आए, कलयुग में भी आने वाले हैं, आ चुके हैं, वो पता नहीं क्या है। लेकिन ईश्वर आते हैं मजबूर होकर और उनको मजबूर होकर आना पड़ता है दोस्तों। सपोज that आपको मैं एक एग्जाम्पल नहीं, हंड्रेड परसेंट ये मैं अपना अनुभव और अपनी एक्सपीरियंस से ये बात जो मैं बोल रहा हूँ, बड़े बड़े जो संत विद्वान कथाकार हैं हमारी बातों से सहमत नहीं होंगे तो आप जो बोल दीजिए। सपोज that आप किसी दफ्तर में काम कर रहे हैं, उस दफ्तर में आप एक ऐसे पोस्ट पे हैं जहाँ पे आपकी कही हुई बात कोई माने नहीं रखता दोस्तों। अगर आपका बॉस है तो उस ऑफिस के जो बॉस है, लेकिन वो ऑफिस का जो मालिक है जो सबको बैठाया है, वो ऑफिस के जो मेन एक लीडर है। सपोज that आपका कॉलेज है, स्कूल है या हॉस्पिटल है, उसमें एक एक होता है वरिष्ठ अधीक्षक, वरिष्ठ वो क्या बोलते हैं उसको, एडीबी बोलते हैं, यूनिवर्सिटी में वीसी बोलते हैं। तो उनका उनका काम क्या है, वो यूनिवर्सिटी में बैठे हैं। डॉक्टर जो है मेडिकल कॉलेज के, वो जो बैठा हुआ है वो सबकी सुनता है, सबको सुनता है। लेकिन जिसकी पहुंच वहाँ पे नहीं रहती है, एक कंपाउंडर अगर है, अगर वो कहता है किसी डॉक्टर से कि ये चीज़ कमी है, ये चीज़ नहीं होना चाहिए, लेकिन वो क्या कहता है, चुप, उसको चुप करा देता है। लेकिन वो कोशिश में रहता है कि उस सुपीरियर जो बॉस उस मेडिकल कॉलेज हो, यूनिवर्सिटी हो या आपका दफ्तर जो है उस कंपनी का मालिक के पास अगर पहुंचता है, अगर वो शिकायत करता है कि ये चीज़ यहाँ कमी हो रही है इस डिपार्टमेंट में, सपोज mba vk_singh ने ये सारी बातें जो ब्रोकर हाउस है, सब broker, F N O, future, buy sell, put call को लेके जो हमने शुरू किया, मुझे लगा मुझे लगा कि नहीं, इससे देश का नुकसान है, इससे देश के लोगों का नुकसान है, देश के लोगों को आर्थिक रूप से कमज़ोर करने का है, कंपनियों को नुकसान है। तो हमने सुनाया और सुनाते सुनाते कई महीनों से उसके बाद जब इसकी रिसर्च हुई दोस्तों, और जब रिसर्च हुई तो इसमें हंड्रेड परसेंट पाया गया कि नहीं, ये हम लोगों ने गलती जो की है इसका भुगतना ज़रूरी है उनको जो बीस वर्षों से खेल करते आ रहे दोस्तों। मैंने पहले बोला कि इस वीडियो में आप लोगों को कुछ नहीं मिलने वाला है, लेकिन वो चीज़ मिलेगा खजाना। इस वीडियो में उनको जो ये वीडियो सुन लिए, देख लिए, समझ लीजिए कि अच्छी तरह आप जान लीजिए कि mba_vk_singh आपके स्टॉक मार्केट में एक जीवन का हिस्सा है और जब तक हम रहेंगे इस सारे जो निगेटिव पावर है इनको नास नास्ते नबूत करके रहेंगे और हमारा ये बाल भी नहीं उखाड़ पाएंगे, क्योंकि चोर डरते हैं और चोर के दाढ़ी में तिनका जो होता है ना, इन सभी की हालत पस्त हो गई है। और इसलिए पस्त हो गई है कि बहुत आपको अभी तो पूरी बात मैं नहीं बता रहा हूँ आप लोगों को, लेकिन धीरे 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 मैं बोला कि एक एक स्टेप चढ़ने दीजिए, तब आप इन चैनल न्यूज़ चैनल वालों से, नो न्यूज़ चैनल पे आते हैं वो पिछवाड़े से बोलने के लिए उन पे, और यूट्यूब पे 90 परसेंट सौ में से 90 वीडियो बनाने वालों पे आप थूकेंगे दोस्तों, घृणा हो जाएगी कि ये जो लोग खेल करते हैं ये जानते थे कि जो हम बोलेंगे, और नए शेयरधारक इसलिए फंस जाते हैं बेचारे कि उनको मालूम नहीं रहता है कि क्या ये नेक्सस है, क्या ये टीम है। एक बहुत बड़ा गिरोह है दोस्तों, और इस गिरोह, ये गिरोह जो है सफ़ेद एकदम दिन दहाड़े सब नियम कानून के साथ लोगों को धज्जियाँ उड़ा देते हैं पैसों की। और ये मेरी गारंटी है कि 50 लाख से लेके एक एक दो दो करोड़ रुपया तक नुकसान कर दिए। और ख़ासकर ज़्यादातर डिफेंस सेक्टर के लोग हैं, हमारे बड़े बड़े केंद्रीय सरकारी कर्मचारी हैं, बड़े बड़े पुलिस डिपार्टमेंट के लोग हैं, जो हमसे बात करते हैं तो हमें तो आँख भर आता है दोस्तों। और इन सब बातों से मैं, मैं तो पहले से ये चीज़ सोचता हूँ और मैं और सीरियस हूँ इस चीज़ को लेके। हम जो करने आए हैं, हम जो कर रहे हैं, वो ईश्वर का बताया हुआ कार्य जिस मार्ग, जिस मार्ग पे, पथ पे चल रहे हैं, वो ईश्वर की वही कृपा है और उसी का वही कहना है कि नहीं ठीक है, ये रास्ता है, इसी रास्ते पे चलो, इसी के लिए मैंने भेजा है। तो आप भी जिस जगह हैं दोस्तों, अपना बेस्ट देने की ज़रूर कोशिश कीजिए, तभी आपका भला होगा, देश का भला होगा, आपके परिवार का भला होगा दोस्तों। दूसरी तरफ एक ही चीज़ जान लीजिए, हर जीव में, हर इंसान में सभी लोग जानते हैं, फिर उसके बाद भी पता नहीं क्यों गलत करते हैं। उसको भी आप जो ईश्वर के सामने जब जाते हैं तो उसको भी वही समझिए जो आपके सामने है। कोई भी हो, चाहे आपके दोस्त, मित्र, सहपाठी, स्कूल, कॉलेज, अस्पताल, ऑफिस, सभी के अंश उसमें हैं। जिस दिन से ये आप देखना शुरू कर देंगे, सारी समस्या आपका ख़त्म हो जाएगा। दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक रोक सकती आपको आगे बढ़ने से, क्योंकि जब तक आप दूसरे को कुछ भला नहीं करते, आपका कभी भी भला नहीं होने वाला है, क्योंकि ईश्वर उसी का साथ देता है, वो देखता है। हाँ, वो तो कहानी बताना भूल की है। तो वो जो एम्प्लाई है उस पोस्ट पे नहीं बताना चाहता है, बताता जब है तो वो मेन जो मालिक बैठा हुआ है वो सुनता है। तो आप बता दीजिए, क्या वो जिस पोस्ट पे नहीं है उसको सोच भी नहीं सकता वो वो मालिक जो ऑनर है उस, चाहे कोई भी कंपनी का हो या इंडस्ट्रीज का हो या स्कूल का हो, कॉलेज का हो, अस्पताल का हो, जो भी मालिक बैठा हुआ है या आपके घर का मालिक है, मुखिया ही क्यों ना हो, अगर उसको बताया जाए कि घर में ये काम हो रहा है तो वो क्या तुरंत एक्शन तो लेगा नहीं। अब उस पर इंक्वायरी करता है, कई बार देखता है कि ये व्यक्ति जो बोल रहा है क्या ये सत्य बोल रहा है, सही बोल रहा है। किसी को बिना कानों कान खबर हुए वो अपनी टीम को फिर भेजता है। उसी तरह ईश्वर भी बार बार लोगों को भेजते हैं, बार बार लोगों को भेजते हैं, शेयर_बाजार में भी भेजते हैं, देश के नेता के रूप में भी भेजते हैं, देश के स्कूल कॉलेज विद्यालयों में भेजते हैं, देश के जो भी हमारे साइंटिस्ट हैं उनको भेजते हैं, बार बार भेजते हैं कि कौन सही काम कर रहा है, कौन नहीं कर रहा है, हम सज़ा ज़रूर देंगे उसको। और सज़ा देने के लिए, देने जब देना दे शुरू करता है तो फिर उनको मालूम नहीं चलता है कि ये क्या हो रहा है दोस्तों। वो सपने में भी नहीं सोचते थे कि इस शेयर_बाजार में भी ऐसा कोई पागल आएगा और हमारी गड़ा मुर्दा उखाड़ कर खोल कर रख देगा, जो बदबू से भर जाएगा शेयर_बाजार में। आम आदमी की नज़रों में, सामने में टीवी पे जो आते हैं ना, कुछ दिन में वो भी नज़र नहीं आने वाले दोस्तों। जो सात आठ साल से नज़र आ रहे हैं, कुछ ही दिनों में उनका भी लुप्त, उनका भी इनविजुअल हो जाएंगे, फिर दूसरा कोई चेहरा आएगा। और ऐसे बहुत सारे सारे बहुत सारे चले गए दोस्तों। इस चैनल से उस चैनल जाते हैं, उस चैनल से इस चैनल जाते हैं। अरे किधर कितना रास्ता बदलोगे। जब वो जब वो कुश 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 और ये तीर कमान जब भगवान राम का वो कुशा का तीर धनुष बनाकर जब छोड़ देंगे तो लाखों, उसका क्या नाम था, तो कौवा बन गया था। कौवा में माता सीता को पैरों में चोच मार दिया था खून, तो भगवान राम ने वो, वो कुशा का चटाई से खींच कर एक तीर धनुष बन के ब्रह्मास्त्र बना के भेज दिए थे। जहाँ जहाँ ब्रह्मा, ब्रह्मा, ब्रह्मा जी के पास गया, विष्णु जी के पास गया, शंकर भगवान के पास गया, कोई ने किसी ने नहीं बचाया उसको। उसी तरह कितना चैनल बदलेंगे, उस चैनलों पे लोगों की नज़रों में गिर जाओगे एक दिन और फिर लुप्त हो जाते दोस्तों। उसके बाद जीवन कितना दिन का है, असली कमाई तो तुमने कितना किया, चाहे वो करोड़ों कमा लो, अरबों कमा लो, खरबों कमा लो, वो असली कमाई नहीं है। असली कमाई तो वो तिजोरी तब पता चलता है मरने के बाद, जब वहाँ जाते हैं लोग, तब वहाँ देखा जाता है कि तुमने कितनी कमाई किया है, वहाँ पे औकात पता चल जाती है। और ये बातें हमारी यहीं समाप्त होती है। अगर आप लोगों को अच्छा लगा, लगा होगा तो लाइक ज़रूर कीजिए, वरना कमेंट करके बताइए कि ये क्या बकवास कर रहे हैं सर आप। ठीक है, मैं बकवास करने आया हूँ और ऐसी बकवासें कभी-कभी महीने दो महीने में करता रहूँगा। और ये बकवासें उनको तो जहर की तरह लग रहा होगा जो आज जेल की सलाखों के पीछे हैं और उनके रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गए। अभी तो खेल शुरू हुआ दोस्तों, देखते रहिए आगे आगे होता है क्या। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। आप सोचते रहे, आपका परिवार सोचते रहे, ईश्वर से मैं यही कामना करते हैं दोस्तों। अगर आप भी चाहते हैं कि आपका भी कभी नुकसान नहीं हो तो आपको M B A B K Singh ज़रूर रास्ता दिखाएंगे। वो रास्ता कौन सा है? वो रास्ता है इन्वेस्टमेंट का, वो रास्ता है डिलीवरी में, और वो रास्ता है लंबे समय के लिए जो खेल खेलेंगे उनको शेयर_बाजार कभी निराश नहीं करता है। और शेयर_बाजार उन्हीं को कमाई करके देता है जो इंतज़ार करते हैं दोस्तों। जी हाँ, तो ये नंबर याद कर लीजिए, किसी तरह का कोई प्रॉब्लम शेयर_बाजार से रिलेटिव है तो ज़रूर हम आपको मदद करेंगे। इसका नंबर है double nine two zero five six zero nine three two.
nine three two, double nine two zero five six zero nine three two. ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है, सिर्फ ओनली व्हाट्सअप करेंगे। और अपना पोर्टफोलियो भी अगर बनाना चाहते हैं लंबे समय के लिए, या आपको किसी तरह का कुछ स्टॉक मार्केट में नहीं समझ में आ रहा है, नए नए इन्वेस्टर हैं, तो ज़रूर आप कोशिश कीजिए, हमारी टीम आपको सपोर्ट करेगी। तीन तरह का पोर्टफोलियो बना कर देते हैं जो आपको आने वाले से तीन से पाँच साल में एक बढ़िया रिटर्न मिलेगा, जहां म्यूचुअल फंड भी नहीं देगा, एल आई सी भी नहीं देगा, रिकरिंग भी नहीं देगा, एस I P भी नहीं देगा। और आप जान लीजिए कि mutual fund, L I C, renewal, fixed deposit, ये पैसा कहाँ लगता है? ये पैसा सभी के सभी स्टॉक मार्केट में पैसा लगता है। और वो पैसा सीधे अगर आप लगाते हैं तो अब जान लीजिए कि आपको कितना प्रॉफिट हो। अब लोग किस लिए नहीं शेयर बाजार में पैसा लगाते हैं कि उनको मालूम नहीं रहता है कि कौन सा किस स्टॉक के किस सेक्टर में किस कौन से स्टॉक में कब बेचना है, कब खरीदना है। ये सिर्फ सारा चीज़ जो है झमेला कौन पालेगा, कौन इतना दिन टाइम वेस्ट करेगा, तो इसीलिए म्यूचुअल फंड कर लेते हैं। लेकिन जिसको मालूम रहता है ना तो बैंक में पैसा रखता है ना तो म्यूचुअल फंड में लगाता है, और वो हम डायरेक्ट बताते हैं कि किस स्टॉक में पैसा लगाना है, कब लगाना है, ये सारा चीज़ आपको मिलता है। उसके लिए आपको ज़रूर ये नंबर याद करके रखिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। आप स्वस्थ, आपका परिवार स्वस्थ, ईश्वर से मैं कामना करते हैं। बाय बाय, लव यू दोस्तों। खुश रहिए, मस्त रहिए, मुस्कुराते रहिए। मुस्कुराहट एक बहुत ही बेशकीमती डायमंड है, हीरा है।